हेलो एवरीवन, ये indianpolity mlaxmikanth का सेवन चैप्टर है fundamentalrights, और आज हम लोग डिस्कस करेंगे article17 और article18 को। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। स्टार्ट करते हैं article17। तो article17 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बात करता है abolitionofuntouchability की, और चाहे वो किसी भी फॉर्म में हो, ठीक। तो हम जो है किसी से भी अगर कोई लोअर कास्ट का आदमी है तो हम उससे ये छुआछूत वाला जो भेदभाव होता है हम वो चीज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो article17 में वो एक पनिशेबल ऑफेंस में आ जाएगा, ठीक। तो untouchability is a crime, untouchability is a offence under article 17, ठीक। तो इसके लिए 1955 में untouchability ऑफेंस एक्ट भी लाया गया था, ठीक, जिसको बाद में 1976 में चेंज कर दिया गया, उसका नाम चेंज कर दिया गया। अब उसको बुलाया जाता है protection of civil right act 1955, ठीक। इसमें कुछ प्रोविजंस ऐड किए गए हैं ताकि इसके स्कोप को जो है इनलार्ज किया सके, इसके स्कोप को और बढ़ाया जा सके। तो ये एक्ट जो है कुछ ऑफेंस को डिक्लेयर करता है एज ए क्राइम, जैसे क्या क्या हम करेंगे तो वो चीज़ गलत होगा। तो हम किसी को भी मंदिर में जाने से या मस्जिद में जाने से या गिरजाघर में जाने से, कहीं भी जो वर्शिपिंग का जो स्थान है वहाँ जाने से हम किसी को नहीं रोक सकते हैं, ठीक। और हम untouchability को जस्टिफाई नहीं कर सकते ये करके कि ये हमारे ट्रेडिशनल में आता है, ये हमारे रिलीजन में आता है, ये हमारे फिलॉसफी में आता है। तो ये चीज़ कह के हम untouchability को जस्टिफाई नहीं कर सकते। हम किसी को भी किसी शॉप, होटल या कोई भी पब्लिक प्लेसेस पे जाने से नहीं मना कर सकते हैं, जाने से नहीं रोक सकते हैं। और चाहे वो इनडायरेक्ट हो चाहे डायरेक्ट हो, हम किसी भी तरह से untouchability जो है वो नहीं कर सकते। और किसी भी पर्सन को हम ये बोल के उसको नीचा नहीं दिखा सकते कि आप एस एस सी से बिलोंग करते हैं, आप हमारे साथ नहीं बैठ सकते या हमारे साथ नहीं खा सकते। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो untouchability में आती हैं, and untouchability is a crime. अब देखिए article18, देखिए article18 abolitionoftitles की बात करता है। जैसे पहले के लोग, जो पहले के राजा महाराजा थे वो टाइटल यूज़ करते थे, ठीक, कि फलाने राजा हम हैं, ये राजा वो हैं। तो वो जो टाइटल्स का जो नियम था वो अब नहीं है, ठीक, अब कोई भी टाइटल यूज़ नहीं करेगा। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये राइट टू इक्वलिटी को दर्शाती हैं, मीन्स article17 है, ठीक। तो वो दर्शा रहा है कि हम untouchability को एबॉलिश कर रहे हैं, ठीक। और article18 जो है वो article18 क्या कह रहा है कि हम टाइटल्स को एबॉलिश करेंगे, ठीक। तो ये कहीं ना कहीं जो है ये हमारे राइट टू इक्वलिटी मीन्स ये इक्वलिटी को दर्शाती हैं, इक्वलिटी की पूरक हैं ये। देखिए article18 कहता है कि the state from it prohibit the state from conferring any titles except a military और academic distinction on anybody whether a citizen और ए फॉरेनर, ठीक। तो article18 ये कहता है कि चाहे कोई वो इंडियन सिटीज़न हो, चाहे वो कोई फॉरेनर हो, ठीक, तो हम स्टेट जो है वो किसी को कोई टाइटल नहीं प्रोवाइड कर सकता राजा महाराजा टाइप का। लेकिन इसमें मिलिट्री और जो एकेडमिक डिस्टिंक्शन होते हैं उनका एक्सेप्शन है। जैसे कि मिलिट्री में कर्नल होते हैं या मेजर होते हैं तो उनकी वो रैंक होती है, तो वो चीज़ article18 में नहीं आएगी। या जो जो हमारे पास जो डिग्रीज़ होती हैं एकेडमिक, जैसे पीएचडी की डिग्री हो गई या एमबीबीएस की डिग्री हो गई, तो ये सब जो डिग्री होती हैं ये article18 के वॉयलेशन में नहीं आएंगी, ये चीज़ टाइटल्स में नहीं आएंगी, ठीक। It prohibit a citizen from India from accepting any title from any foreign state, ठीक। तो जो इंडियन सिटीजन है वो उसको प्रोहिबिट करती है कि आप कोई भी अगर जो फॉरेन स्टेट मीन्स कोई भी विदेशी देश आपको कोई टाइटल दे रहा है तो आप उसको नहीं एक्सेप्ट कर सकते हैं, ठीक। और अगर कोई जैसे कोई फॉरेनर है, ठीक, तो अगर वो foreigner office of profit hold किया है अंडर स्टेट, तो वो भी फॉरेन स्टेट से कोई टाइटल एक्सेप्ट नहीं कर सकता बिना प्रेसिडेंट से कंसेंट लिए। मीन्स कोई भी फॉरेनर सपोज करिए कि वो स्टेट के अंडर में यहाँ इंडिया में काम कर रहा है, तो वो फॉरेन अपने या किसी और स्टेट के फॉरेन स्टेट से वो कोई भी टाइटल एक्सेप्ट नहीं कर सकता बिना प्रेसिडेंट की सलाह लिया, बिना प्रेसिडेंट की कंसेंट लिए, ठीक। तो नो, नो सिटीजन और foreigner holding any office of profit और trust under the state is to accept any present emoluments और office, uh, under any foreign state without the president consent. तो चाहे वो सिटीज़न हो या चाहे वो फॉरेनर हो जो कि, uh, काम कर रहा है अंडर स्टेट, तो वो, uh, एक्सेप्ट नहीं कर सकता कोई भी टाइटल, ठीक, बिना किसी, uh, बिना प्रेसिडेंट के कंसेंट के। It is clear that titles of hereditary nobility, जैसे महाराजा हो गए, राज बहादुर, पहले राज बहादुर लोग यूज़ करते थे, राय साहब, तो ये सब जो चीज़ें हैं वो अब बैंड हैं, वो सब अब नहीं यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए 1996 में सुप्रीम कोर्ट का इसे एक लेटेस्ट जजमेंट था, Balaji Raghavan versus Union of India 1996। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि जैसे भारत रत्न है, पद्म विभूषण है, पद्म और ये पद्मश्री है, तो ये, ये जो अवार्ड्स हैं तो ये इनको हम यूज़, जो जिसको ये अवार्ड मिला वो इसको यूज़ कर सकता है, तो ये article18 का वॉयलेशन नहीं होगा, मीन्स ये टाइटल्स की कैटेगरी में नहीं आएगा, ठीक है। मीन्स, अ, देखिए सिंपल सा ये कहने का मतलब है कि जितने भी जो अवार्ड्स मिलते हैं लोगों को कि हाँ ये इनको पद्म भूषण मिला तो वो लोग यूज़ करते हैं अपने नाम के साथ कि हाँ पद्म भूषण इनको मिला, अपने नाम के साथ वो यूज़ करते हैं, तो वो चीज़ जो है वो article18 का वॉयलेशन नहीं है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.